हालो हो शबी दोस्तों को नमस्कार मैं प्रमावत कुआर आज फिर आप लोगों साथ एक प्रहण डिस्कस करने जा रहा हूं जो बहुत ही चर्चा में है तो प्रहस को डिस्कस करते हैं प्रहस संख्या है चववन निम लिखित में से किस देश की सीमा पेरू से नहीं लगती है तो इसके चार आपसन है ए है एकवाडोर बी है कोलंबिया सी है ब्राजील और डी है संयुक्त अरब अमीराथ तो इसमें आपको बताना है कि किस की सीमा जो है वो जो है पेरू से नहीं लगती है तो इसका सही आपसन है संयुक्त अरब अमीराथ की जो सीमा है वो पेरू से नहीं लगती है और ये जो इकवाडोर कोलंबिया और ब्राजील ये जो तीन देश है इन्की सीमा जो है पेरू से लगती है तो ये जो है क्यों चर्चा में रहा क्योंकि अभी हाल ही में जो पेरु के पुरा तत्विद हैं इन्होंने 3000 साल पुराने मकबरे का पता लगाया है तो इसलिए ये जो है पेरु बहुत ही चर्चा में आ गया है पेरु जो है दच्षडी अमेरिका में एक देश है जो की दच्षडी गोलार्थ में इस्थित है इसकी जो है सीमा उत्तर में एकवाडोर से लगती है और कोलम्बिया से उत्तर में इसमें इकवाडोर और कोलम्बिया से और पूर में इसकी सीमा जो है ब्राजील से लगती है तथा दच्छिड पूरुम में बोलविया से तथा इसके दच्छिड में चिली से और दच्छिड पस्चिब में पुरसांत महसागर से जो है इसकी सीमा लगती है इसकी और दच्छिड अमेरिका की जो सबसे बड़ी जील जो है वो टिट काका जील है जो पेरु और बोलविया के बीच अंडीज परोद पर इस्थित है यह जो टिट काका जील है यह बहुत ही फेमस जील है यह जो है पेरु और बोलविया के बीच अंडीज परोद जो है उसी देस्थित है और पेरु की जो राजधानी है वो है लीमा यह जो है पेरु का सबसे बड़ा सहर भी है और यह पेरु की राजधानी भी है तो यह जो है पेरु से संबंधित रही कुछ जानकारी क्यों पेरु से यह तीन देश जो है एकवाडोर कोलंबिया और व्राजील अपनी सीमा साजह करते हैं जिबकि सयुक अरव अमीराद इससे कोई सीमा साजह नहीं करता तो यह अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल प्रमोद्गवार ओनली फार इस्ट्रिविजन को लाइक सेर सब्सक्राइब करें पूरा वीडियो देखने के झाल